Welcome to my channel fit and happy. हमारा आज का वीडियो गर्दन की दर्द और मोच के बारे में है। गर्दन में होने वाले दर्द या मोच जो किसी चोट की वजह से हो या जब कभी हम मॉर्निंग में उठते हैं तो हमारी गर्दन में काफ़ी stiffness महसूस होती है, या किसी भी बीमारी की वजह से अगर पेशेंट के गर्दन में दर्द है या stiffness है काफ़ी, तो बहुत ही आसान सी ये रेमेडी है। बस हमें फ्रेश giloy लीव्स stem के साथ लेनी है और इसका हमें एक paste बनाना है। ग्राइंडर में ग्राइंड करके हमने इसको मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है, ये देखिए। लेकिन हमने इसमें थोड़ा वाटर यूज़ किया है, इसलिए ये काफ़ी पतला है। और ये जो वाटर है ये चोट पर या जहाँ पेन की जगह है वहाँ आसानी से लगा रहे, इसके लिए हमने इसको एक पैन में गरम कर लिया है। और गरम करने के बाद जो इसका वाटर है एक्सेस, इसको हमने इसी में एब्जॉर्ब कर दिया है, ये इसी में ड्राई हो गया है। ये देखिए, अब इसमें वाटर नहीं है। और ये देखिए, ताकि नेक पे हम आसानी से लगा सके। अगर हम ये, ये लिक्विड वाला लगाएंगे तो ये इस पे बहने लगेगा इस गर्दन पे। तो हमने ये ड्राई कर लिया है। ड्राई करने के बाद इसको लगाना भी आसान होता है। और ये कभी-कभी कंधे में भी दर्द होती है तो इसमें भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं। ये ड्राई किया हुआ है, इसको हमें छानना नहीं है पानी, ना ही इसका पानी हमें अलग करना है। हमको इसी में इसको एब्जॉर्ब होने देना है, इसी में हमें ड्राई कर लेना है पैन पर ही। और ये हमारे या नेक पर रुका रहे, इसके लिए हमें cotton यूज़ करनी है, जिससे ये आराम से नेक पर लगा रहे। और cotton के साथ ही हम इसमें Doctor tape भी यूज़ कर सकते हैं ताकि ये आराम से गर्दन पे लगा रहे। इसको अगर मॉर्निंग में लगाया है तो कम से कम एक दो घंटा इसे लगा रहने देना है। और अगर रात में लगाते हैं और रात भर ये लगा रहता है तो बहुत ही अच्छा है। ये देखिए, इसे एक cotton में रख के Doctor tape के साथ इसमें लगाना है। अब इसको रात भर लगा रहने दें ताकि ये इसमें काफ़ी वर्क करे। और एक ही एप्लीकेशन के साथ जो पेन है वो बिल्कुल चला जाता है, गर्दन मूव करने लगती है। तो friends, try it and send me your comments. Okay, stay safe, fit and happy.